Hello guys, you are most welcome on A to Z motivational. आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं भगवान सत्यनारायण की कथा का महत्व। व्यक्ति अपने घर में सत्यनारायण भगवान की कथा कराते हैं, जिससे मन में श्रद्धा का भाव उत्पन्न हो। सत्यनारायण भगवान को भगवान विष्णु का स्वरूप माना गया है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सत्यनारायण कथा का अर्थ सत्य की नारायण के रूप में पूजा करना होता है। हिंदू धर्म में जब भी कोई मांगलिक कार्य जैसे विवाह, गृह प्रवेश आदि होता है तो उस समय सत्यनारायण भगवान की पूजा व कथा करवाई जाती है। तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे। आइए जानते हैं कि भगवान सत्यनारायण की कथा व पूजन का क्या महत्व है, साथ ही पूजा करने की विधि को भी। स्कंद पुराण में सत्यनारायण भगवान का उल्लेख किया गया है। स्कंद पुराण के अनुसार सत्यनारायण कथा का महत्व है भगवान विष्णु ने नारद जी को बताया था। मान्यता है कि जो जातक इस कथा को करता है उसे मन मुताबिक फल की प्राप्ति होती है, क्योंकि व्यक्ति सत्य को ईश्वर को मानकर पूरी निष्ठा के साथ ही कथा को सुनता है और उसकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सत्यनारायण भगवान की कथा कराने से हजारों वर्षों में किए गए यज्ञ के बराबर फल प्राप्त होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सत्यनारायण भगवान की कथा कराने के दौरान पूरे दिन व्रत रखना चाहिए। व्रत वाले दिन सुबह उठकर स्नान करना चाहिए, साथ ही साफ सुथरे वस्त्र धारण करने चाहिए। सत्यनारायण भगवान की कथा करते समय उत्तर दिशा में मुख करके पूजन करने चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शाम के समय पंडित जी को बुलाकर सत्यनारायण भगवान की कथा कराए। पंडित जी के अनुसार पूजा करते समय चौकी पर कलश रखे, साथ ही भगवान विष्णु की प्रतिमा रखे और पूजा करे। पूजन में चरणामृत, पान, तिल, रोली, कुमकुम, फल, फूल, सुपारी आदि को अर्पित करे। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सत्यनारायण भगवान की कथा पूरे परिवार के साथ सुननी चाहिए। अंत में सत्यनारायण भगवान को भोग लगाकर सभी लोगों में प्रसाद बांट देना चाहिए। और सबसे अंत में जो है भगवान सत्यनारायण की आरती करनी चाहिए। इस प्रकार से कथा समाप्त हो जाती है। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then okay, bye bye.